तो सबसे पहले तो देखिए यह जो 18.18 परसेंट लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है दो गटे 11 ठीक है इसको याद कर लिजेगा कैसे आया है इसमें सो जब दो कोमन लोगे तो 9.9 परसेंट बनेगा 9.9 का मतलब क्या है 1 upon 11 into 2 ठीक है और दूसरा भी देख लो के 14 सही 14 सही 2 upon 7 परसेंट यह जो value लिखिए इसका मतलब होता है 1 upon 7 ठीक है इसका 1 upon 7 होता है अब question पाजाओ जब इसका मतलब 2 upon 11 है तो question में क्या बोलना है कि गीता अपनी आये का 18.18 परसेंट बजाती है मतलब वो अपनी income अगर उसकी income 11 है तो उसमेंसे दो budget कर द 2 बचार ही था व और 2 बचार ही तो खर्च कितना कर रही होगी फो नो कर रही होगी ठीक है और सही अब एक बात बताओ यहां से में क्या करना है 14 सही 2 by आs जो व्रद्धी हूई है यह व्य हैं x man deger मेंने pandemic में 1 by e7 तो यहां पर 9 का 1 बटे 7 निकालना मुश्किल है पॉइंट में आएगा ने ठीक है तो सभी तरफ 7 की मल्टिप्लाइ कर दो ठीक है पहला काम तो हमारा यह अब इसका 1 बटे 7 निकालोगे तो 9 आजाएगा आसानी से हो जाएगा ठीक है अब दूसरे बात क्या है कि आय में 20% व अब इस ऐसी रहने तो अब देखी क्या करते हैं इंकम में 20% की व्रद्धी करनी है तो 20% का मतलब 1 बटे 5 ठीक है इसका 1 बटे 5 कितना होगा 11 सते 77 ठीक है तो इंकम कितनी बढ़ी 77 बढ़ गई अब 14 से 2 बटे 7 परसेंट बढ़ रहा है हमारा expenditure व्यां तो 14 से 2 बटे 7 का मतल बढ़ी होगी बताओ इस मेंसे से माइनस कर दो तो कितना हुआ 32 ठीक है तो यह जो बढ़ाना हमारा 32 बढ़ गया क्या सेविंग जो है 32 बढ़ गी और question में दिया हुआ इस 32 की value 9600 ठीक है अब क्या करना है एक की value निकाल लो 32 चान में एक ratio की value कितनी होगी 300 अब हमें करना क् उच्छा है कि उसकी प्रारंबिक आये बताओ अब प्रारंबिक आये तो इतनी थी ठीक है इसकी calculation कर लो 37 35 35 गुना 11 कितना होगा 11 55 5 11 33 38 38 38 तो हमें 350 रेशो की value निकाल ली है अब 350 रेशो की value निकाल ली है तो कितनी होगी 2 0 तो यह तीन की गुना कर लो 35 15 और एक आठ थे 24 25 तो वास्ता में जो प्रारंबिक इंकम थी ना वो प्रारंबिक आये जो थी वह हमारी यही थी अगले question में क्या कर रहा है अगले question में कर रहा है कि एक व्यक्ति की मासिक आये 875 रुपे ठीक है यह क्या है यह income है और एक मन्त की income है ठीक है और खर्च दे रखा है एक मन्त का expenditure दे रखा है कितना है पचास हजार रुबे अब एक बद बताओ जब income इतनी है expenditure इतना है तो अगर मैं ratio निकालना चाहूं आई और एक्सपेंडेचर का मतलब income और expenditure का ratio निकाल लेंगे तो 2-0 cancel होगी कितना हुआ 875 अनुपात 500 ठीक है अब दोनों को cancel करो 125 से कटेंगे दो एक्सपची सत्य और 125 ओका ठीक है तो इंकम साथ आ गई और expenditure चार आ गया तो सेविंग कितना होगा अगर मैं बोलों income बराबर saving plus expenditure तो इस हिजाब से income कितनी बन रही है income बन रही है साथ saving कितनी देखो जब expenditure 4 है सेविंग कितनी रही होगी तीन ठीक है अब question में आगे बढ़ना है तो क्या करना है अब वो बोल रहा है कि अगले वर्स उसकी आय में 33% की व्रद्धी हो जाती है अब एक काम करो यहां से के allocation से कर लो इस से भी हो जाएगा 33% यह बढ़ना पड़ेगा दो जोरो चिपकानी पड़ेगी इसमें साथ में ठीक है अब बदाओ इस में से कितना 15 होगा 33 में से हटारा गया एक की वैली हो तो 5 की वैली होगगी 20 तो जिब 33 से चोटा बढ़ी होगी यह बड़ी का मिली जह Conte मीलियो ज़ो तो यह कितना मिला 33 स क्या से ओट हो ₹ तरेपन परसेंट तो जो सेविंग जो है ना वो तरेपन परसेंट बढ़ गई ठीक है समझ माया पॉश्ण अब क्या है दुबारा समझ ले इस पॉश्ण को इंकम ती एक महिनीं के एक महिनीे का एक्सपंडेश Dennettale को ढाता है दोनों का हमने लिया value 20 अब ये value छोटी है इस से अठा रहे है छोटी है 33 तो ये वाली बड़ी होगे बड़ी काम मिलेगे तो 33 में 20 जोड़ोगे ठीक है तो 53 परसेंट इसका चलिए next question देखते है next question में क्या कहा रहे है कि x-y का 60% बराबर 45% किसका x-y का ठीक है ये दे रखा है अब सबसे पहले x और y में relation तो निकाल लो यहां से देखिए यह चो का है इसका मतलब multiply तो है ठीक है और यहां पर बीच में multiply है तो % से % गाट लो और 60 और 15 को गाट होगे तो 15 से 15 को साथ 15 ती 45 ठीक है तो 4 और 3 का मना तो मैं कह सकता हूं कि x plus y upon x minus y बराबर क्या होगा इसको इस वाले bracket के calculate करोगे ना या तो cnd rule लगा दो या फिर cross multiply कर दो तो क्या मिलेगा cnd rule लगाओगे तो x upon y मिलेगा 7 upon 1 ठीक है तो ratio पता जाल गया है ऐसे x और y का ratio पता जाल गया कि x और y का ratio क्या है 7 अनुपात 1 अब एक बताओ यहां से अगर y यह रखा है y बराबर x का के % तो y जो है वो एक्स का कितने % है यह क्या हुआ देखें question की दूसरी लाइन पढ़िए y बराबर x का k % तो y कितना है एक 7 का कितने % है तो यही k % की value नहीं होगी ठीक है ठीक है ठीक है भई तो हमारा k की value है वो यह आई k % है न यही तो है y जो है x का कितने % है तो k की value मिलगी अब यहीं प पूछा उसने k का किस % बताना है ठीक है तो k कितना है k कितना है 100 बटे 7 तो 100 बटे 7 का कितना % 21 और जैसे हम 20 परसेंट निकाल लेंगे 100 से 100 cancel हो गए और 21 कटेगा 7 से 3 बार आंसर क्या मिला है सवाल का 3 ठीक है दुबारा समझ लो पहले हमने क्या किया ratio निकालना है x और y का x प्लस y यहीं पर रहने दिया x-y इसके अपॉन में लेगे चले गए ठीक है यहां पर 4 बचार यहां पर 3 चार बटे 3 यहां पर यह तो cross multiply कर लो यह फिर लगा दो cnd rule ठीक है उसने कहा है कि k जो है न वो क्या है k की value क्या वो लखी है कि y x का कितने % है अब y x का इतने भी % है वही k है तो हमने निकाला y 1 x का कितने % है तो 1 upon 7 into 100 ठीक है और अब वो पूछ रहा कि k का 21% बताओ तो भही k का 21% निकाला हमने 3 ठीक है यहीं पर question का answer है चलिए आगला question सहर a की जनसंख्या से 56.25 अधिक है तो सबसे पहले a और b की जनसंख्या में relation ही निकाल लो भई यह 56.25% का मतलब क्या होगा बताओ 56% इसको हम लिख सकते है 50 plus 6.25 और इस 50 को लिख सकते है देखिए अभी percentage में है दोनों तो 50 को ratio में convert करोगे एक बटे 2 ठीक है और 6.25 को convert करो होगे तो यह बनेगा एक बटे 16 ठीक है और जब इन दोनों को solve करोगे लेने के बाद तो 8 और 9 बटे 16 ठीक है इसी तरह सा solve करना है अब देखिए 56.25 के मतलब 9 बटे 16 होगया ठीक है यह याद रखना है अब question पाजा उसने बोला है कि b की जनसंख्या a की जनसंख्या से 56.25% अधिक है ठीक है एक ही जनसंख्या से तो अगर हम जनसंख्या की बात करें ए और बी की जनसंख्या की बात करें तो भाई एक ही जनसंख्या से बी की जनसंख्या अधिक है कितनी है अगर एक ही जनसंख्या 16 है तो बी की जनसंख्या 16 से 9 अधिक है मतलब 25 हो गई ठीक है अब परसेंट की दो बार कमी होगी है और दो साल बाद जन संख्या बराबर होगी है ठीक है भई तो अब यहां पर देख लो इस question को क्या करेंगे x परसेंट की व्रद्धी हो रही है तो हम यह नहीं कह सकते भई देखो अगर मैं कहा रहा हूं के 100 था 100 एक value है और इसमें मैं 5% की व्रद्धी कर रहा हूं तो क्या 105 नहों गया ठीक है 105 हो गया तो मैं कह सकता हूं के 100 से 105 जाने के लिए क्या क्या है मैंने 105 बटे 100 यही तो निकाल दा इसका 100 का 105 बेटे 100 निकल लोगे 105 परसेंट निकलेगा ठीक है 100 का 105 परसेंट निकल लोगे तभी तो 105 निकलेगा तो मैं वही कहना चाह रहा हूं कि इसकी जो 16 है उसको X परसेंट दो बार बढ़ा है तो मैं कह सकता हूं कि 16 को हमने बढ़ाया है 100 प्लस X और इसके स्क्वयर दो बार गुना होगी न यह परसेंटेज में 100 प्लस X और यह बराबर हो जाएगा 25 गुना कितना 25 गुना 100 देखिए जितना यहां पर एक्स परसेंट बढ़ा रहे हैं मों तनहीं 2 बार घटा रहे हैं कोशन में बोला है कि x% a की जनसंख्या जो है वो x% दो वर्स बढ़ी है और b की जनसंख्या x% दो बार घटी है तो हमने x% बढ़ा दिया और यहां पर x% घटा दिया और दोनों बराबर कर लिया ठीक है जब दोनों का square root करोगे square root दोनों तरफ करोगे तो यहां पर मिलेगा 100 plus x upon 100 minus x ठीक है यह upon में आ गया और जब square root करोगे तो यहां पांच बनेगा और 16 बनेगा 4 ठीक है यहां पर cnd rule लगा दो cnd rule लगा ओगे तो क्या बनेगा 100 upon x is equals to 9 upon 1 ठीक है और x की value कितनी आ गई भी x की value आ गई 100 upon 9 तो 11 से एक बटे 9 लिख लो या फिल लिख लो 11.11 यह भी ठीक है तो option number 20 का सही उत्तर है ठीक है चलिए नेक्स्ट पॉस्टन देखते हैं 140 परसनों की वाली एक परिक्षा में एक अब्यारती ने 80 परसनों में से 70% का सही उत्तर दे दिया ठीक है और कितने सही उत्तर देने होंगे उसे सही है तो एक बात बताओ 140 टोटल थे देखो दो पार्ट में है ना पहला पार्ट पार्ट एक और पार्ट दो पार्ट एक में उसने 80 किये हैं तो दूसरे पार्ट में कितने किये होंगे तो असी धर किये होंगे तो दूसरे पार्ट में 60 किये होंगे और 80 और 60 का रेशो अगर लेंगे 20 चोक 80 और 20 तिया 60 ठीक है अब उसने पहले पार्ट में जो है 80 जो कुशन किये थे उसमें 70% सही कर तो 3 की value 10 है तो 4 की value कितनी होगी कितनी होगी भी जब 3 की value 10 है तो 10 बटे 3 गुना 4 4 की value होगी 40 बटे 3 तो जब ये value इससे बड़ी है तो ये value से छोटी होगी और कितनी छोटी होगी कि 60 में से minus कर दो 60 में से minus कर दो क्या 40 बटे 3 ठीक है भी बस इस में से माइनस करो, जैसे इस में से माइनस करोगे, तो कितना मिलेगा, 46, 2 by 3 परसेंट, ठीक है, सही है, option number, 30 का ठीक है, 60 में से 13, सही 1 बटे 3 गटाओगे, तो 40 सही 2 बटे 3 मिलेगा, मतलब वो part second में है न, जितनी भी 60 कोस्टन थे, उस में से, वो 40 सही 2 बटे 3 कोस्टन से, परसेंट कोस्टनों से सही करने होंगे, ठीक है, समझ के होगा, allegation method, चलिए, इस से दूसरे method से भी simple कर सकते हैं, वो basic method होगा, वो बता दूँगा, लेकिन ये best है, ठीक है, चलिए, देखते हैं, दूसरे method से, अगर हम इसे करने लगे, तो कितना होगा, 80 में से, 70 परसें साइँ, बने करने है, 6% , 14 *** 84, 84 से सही करने है, ठीक है, से x बचे 60, अब, उसा 60अप में कितना sol करने होगे, बताई है, अब, कितने करने हो गए, आठ और 2 है 28 करने होगा, सही आप, उसमें , यह 6 question है, अब से 60 में से 28 करने होगे, तो कितने परसेंट करने होगे, 28 बचे 60, तो एक सो चालिस बटे तीन की वल्ली कितनी होगी तीन चोक बारा और तीन चींग अठारा दो बटे तीन परसेंट तो यह सिंपल दरीके से भी हो सकता है चलिए इस वीडियो को यहीं पर रहने देते हैं यहीं पर खतम करते हैं क्योंकि जो टाइप चलेगा हमारा उसका एक अ अगली वीडियो में उससे टाइप को डिसक्स करेंगे और अच्छी तरह से डिसक्स करेंगे ठीक है इसको ही रहने देते हैं अगली वीडियो मिलते हैं ओके गुड़ लग